जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए भजन संहिता अध्याय सतहत्तर आयत तीन, Psalm chapter seventy seven verse three आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। मैं परमेश्वर का स्मरण कर करके कराहता हूँ, मैं चिंता करते करते मूर्छित हो चला हूँ। ये भजन आसाप के द्वारा लिखा गया है और तीसरी आयत का सेकंड लाइन पर आज हम लोग मनन कर रहे हैं, जहां पर लिखा है, मैं चिंता करते करते मूर्छित हो चला हूं। इस लाइन में एक शब्द है मूर्छित। आज हम लोग सीखेंगे ये वर्ड और भी एक दो आयत में इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ पर जब लिखा गया है मूर्छित, मूर्छित का मतलब क्या है? इंग्लिश में इसी शब्द के लिए इस्तेमाल किया गया है फेंट। फेंट का मतलब है एक बेहोशी के हालत में चले जाना। मतलब एक इंसान जब बेहोश होता है या बेहोशी से कुछ समय पहले वो चाहता है कि वो अपने शरीर को स्थिर रखे, अपने जीवन को स्थिर रखे, लेकिन उसको ऐसा लगता है कि अब शरीर का नियंत्रण मेरे हाथ में नहीं है। अंधेरा सा छा जाता है, उसको कुछ समझ नहीं आता है, थोड़ी देर में उसका होश चला जाता है। जब आसाप यहाँ पर कहता है कि मैं चिंता कर करके मूर्छित हो गया हूँ, मतलब आत्मिक जीवन में वो ऐसा एक अवस्था में पहुंच गया है जहां पर उसे लगता है कि अब मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, मेरे हाथ में कोई नियंत्रण है ही नहीं, मेरा जीवन मेरे हाथों से निकल रहा है। मेरे प्रियो, क्या आत्मिक विषयों में हमने कभी ऐसा महसूस किया है? आसाप ने महसूस किया है। आसाप ने ऐसा क्यों महसूस किया? वहां पर साफ लिखा है, मैं चिंता कर करके मूर्छित हो चला हूं। मेरे प्रियो, चिंता एक बहुत बड़ा श्राप है। हम लोग अगर चिंता करेंगे तब हमारा जीवन मूर्छित हो जाएगा। हम जब चिंता करते हैं, चिंता के कारण हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां शुरू होती है। सिर में दर्द, बीपी का समस्या, अल्सर का समस्या, ये सारी बातें चिंता से उत्पन्न होती है। आज बहुत सारे लोग हैं जो अपने जीवन में चिंता करते हैं। हो सकता है अपना फ्यूचर को लेके है, हो सकता है अपना सेहत को लेकर है, अपने बच्चों को लेकर है या अपने रिश्तों को लेकर है। कुछ ना कुछ ऐसा विषय है जिसको लेकर लोग चिंता करते हैं। जबकि वचन में साफ लिखा, यीशु मसीह कहता है कि हमें चिंता नहीं करना चाहिए। तो मेरे प्रियो, आज जरा सोचिए, ऐसा कौन सा विषय है जिसके बारे में आप सोचते रहते हैं, आप दुखी हो रहे हैं और उस कारण आपका मन नहीं लग रहा है? तो उस विषय को आप प्रभु के हाथ में दीजिए, नहीं तो हमारा आत्मिक जीवन में हम मूर्छित हो जाएंगे।
एक और आयत को मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, भजन संहिता 143 और उसका चौथी आयत, Psalm 143 वर्स 4। यहाँ पे लिखा है, मेरी आत्मा भीतर से व्याकुल हो रही है, मेरा मन विकल है। इंग्लिश में यहाँ पर इस्तेमाल किया गया शब्द है कि मेरा हृदय या मेरा मन मूर्छित हो चला। यहाँ पर हालाँकि इस्तेमाल किया वर्ड्स है व्याकुल है, मेरा मन विकल है। तो यहाँ पर दाऊद इस भजन को लिखता है। दाऊद के जीवन में भी ऐसा एक अवस्था में वो पहुँच गया है जहाँ पर उसको लग रहा है कि मेरा मन, मेरी आत्मा मूर्छित हो चला। और उसका कारण क्या है? तीसरी आयत में हम पढ़ सकते हैं, शत्रु तो मेरे प्राण का गाहक हुआ है, उसने मुझे चूर करके मिट्टी में मिलाया है और मुझे बहुत दिन के मरे हुए के समान अंधेरे स्थान में डाल दिया है। यहाँ पर दाऊद अपने शत्रुओं का सामना करते समय किस हालात से होकर जा रहा है, उस हालात का विवरण यहाँ पर किया गया है। मेरे प्रियो, हमारी आत्मिक जीवन में भी बहुत से वक्त हमें आत्मिक संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। जब लोग, जब हम लोग आत्मिक रीति से बढ़ते हैं, शैतान हमें नीचे गिराने की कोशिश करता है, शैतान हमारे खिलाफ लड़ता है। और उस समय पर क्या होता है, हम लोग निराश हो जाते हैं, हम लोग उदास हो जाता है, जाते हैं, हमारा मन मूर्छित हो जाता है। मेरे प्रियो, आज क्या आप अपने जीवन में ऐसे समय से होकर जा रहे हैं जिसके कारण आपका मन मूर्छित है, आपका मन उदास है? मेरे प्रियो, हिम्मत रखिएगा, परमेश्वर हमारे साथ है। हमारे हर एक लड़ाई में, हमारे हर एक आत्मिक युद्ध में परमेश्वर हमको जय देगा। हमारा मल्ल युद्ध, हमारा युद्ध किसी इंसान से नहीं है, लेकिन शैतानी शक्तियों के खिलाफ हम युद्ध करते हैं और इस युद्ध में जरूर परमेश्वर हमको जय देगा। हम योना के किताब उसका चौथा अध्याय और आठवीं आयत में हम पढ़ सकते हैं, Jonah chapter four verse eight. जब सूर्य उगा तब परमेश्वर ने पूर्वाई बहाकर लू चलाई और धूप योना के सिर पर ऐसी लगी कि वो मूर्छित होने लगा। यहाँ पर हम योना के बारे में पढ़ सकते हैं कि योना के सिर पर ऐसा कड़ी धूप लगने लगा कि वो मूर्छित होने लगा। मेरे प्रियो, यहाँ पर धूप क्या है? हालाँकि यहाँ पर योना के सिर पर सूर्य का धूप गिर रहा है, लेकिन हमारे आत्मिक जीवन में धूप का मतलब क्या है? वचन में लिखा है, जब तुम आग से होकर जाए, जब तुम नदी से होकर चले, इसका मतलब जब हम संकट से होकर जाए, मतलब जब हम धूप का सामना कर रहे हैं, कड़ी धूप जो हमें जला सकता है, उसका मतलब है हम लोग संकट से, परेशानी से होकर जा रहे हैं। ऐसे समय पर भी हम लोग मूर्छित हो सकते हैं।
मेरे प्रियो, हमारी आत्मिक जीवन में हमें ध्यान देना है। जब हम लोग संकट का सामना करते हैं, जब हमारे जीवन में प्रॉब्लम्स है, जब हमारे परिवार में ऐसे ऐसे लड़ाइयाँ हैं, ऐसे ऐसे बातें हो रही हैं जिसके कारण शांति भंग हो रहा है, या फिर आप ऐसे परेशानियों का सामना कर रहे हैं, आपके परिवार में एक संतान नहीं है, या फिर संतान है लेकिन वो सही राह में चल नहीं रहे हैं, ऐसे परेशानियों का सामना करते समय हमारा हृदय मूर्छित हो जाएगा। तो उस समय हमें क्या करना है, हम लोग ध्यान देंगे। एक और आयत हम लोग पढ़ेंगे, भजन संहिता इकसठ और उसका तीसरी आयत, Psalms chapter sixty one verse three, उसका सेकंड और थर्ड आयत, दूसरा और तीसरा आयत मैं आपके लिए पढ़ रही हूँ। मूर्छा खाते समय मैं पृथ्वी के छोर से भी तुझे पुकारूंगा। ये दाऊद का भजन है। दाऊद यहाँ पर कहता है, जब मेरा मन मूर्छित हो जाता है, जब मेरी आत्मा मूर्छित हो जाता है, उस समय पर मैं पृथ्वी की छोर से भी तुझे पुकारूंगा। जो चट्टान मेरे लिए ऊंची है उस पर मुझको ले चल। चट्टान कौन है? हमारा चट्टान यीशु मसीह है। तीसरी आयत में, क्योंकि तू मेरा शरण स्थान है और शत्रु से बचने के लिए ऊंचा गढ़ है। यहाँ पर दाऊद क्या कहता है? जब मेरा मन मूर्छित हो जाता है तब मैं मेरा परमेश्वर को पुकारूंगा और मेरा परमेश्वर मेरा शरण स्थान है। मतलब मेरा कोई भी संकट क्यों ना हो, मेरा कोई भी परेशानी क्यों ना हो, परमेश्वर मेरा शरण स्थान है। उसकी पहली आयत में हम पढ़ते हैं, हे परमेश्वर मेरा चिल्लाना सुन, मेरी प्रार्थना की ओर ध्यान दे। यहाँ पर दाऊद एक संकट में है। दाऊद प्रभु से कहता है, प्रभु मैं आपके नाम की तरफ या नाम को पुकार कर मैं चिल्ला रहा हूँ, प्रभु मेरा मन मूर्छित हो जा रहा है, परमेश्वर पिता तू मेरा शरण स्थान है, मैं दौड़ कर तेरे पास आ रहा हूँ प्रभु जी, आप मुझे सुरक्षा देना। मेरे प्रिय भाई बहनों, आज हो सकता है कि आप चिंता के कारण मूर्छित है, हो सकता है शैतानी हमला के कारण, आत्मिक संघर्ष के कारण आप मूर्छित है, या फिर हो सकता है कुछ संकट या परेशानी के कारण आप मूर्छित है। विषय कुछ भी क्यों ना हो मेरे प्रियो, अगर आप मूर्छित हैं प्रभु के नाम को पुकारिएगा। परमेश्वर आपके जीवन में नया बल देगा, नई ताकत देगा। प्रभु आपसे प्रेम करता है। परमेश्वर नहीं चाहता है कि आप नाश हो जाए, प्रभु नहीं चाहता है कि आप मूर्छित होकर इस पृथ्वी से चले जाए, लेकिन परमेश्वर बोलता है, परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुम्हें नया बल दूंगा, नई शक्ति, नई सामर्थ्य से हमारा परमेश्वर हमें भर देगा। तो आज अगर हम ऐसी अवस्था से होकर जा रहे हैं तो प्रभु के नाम को हम पुकारेंगे। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी। वचन के सामने हम लोग नम्र होते हैं प्रभु जी। परमेश्वर, आज वचन सुनने वाले भाई बहनों में से अगर कोई भी मूर्छित है, कोई भी आत्मिक रीति से थका हुआ अनुभव से होकर जा रहे, कोई निराश है, कोई थका है, प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ लॉर्ड आप उनको जगाना प्रभु, उनको रिवाइव करना, एक और बार जिलाना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर पिता। प्रभु उनको नया बल और ताकत से भर देना प्रभु जी, पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से भर देना प्रभु जी।
फिर से खड़े होकर आपकी सेवा करने के लिए, फिर से खड़े होकर आपकी आराधना करने के लिए, फिर से आपसे प्रेम करने के लिए आप इनको मदद करना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। आज का ये वचन बहुतों के लिए एक आशीष का कारण होने पाए कर कर मैं दुआ करती हूँ। आपने हमारी प्रार्थना सुन ली, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।